नमश्गार दोस्तों आज इस वीडियो में हम अपनी वाइब्रेशन लेवल को कैसे बढ़ाना है इसके बारे में जानेंगे हमारी वाइब्रेशन लेवल जो होती है उसी तरह के व्यक्ति घटनाए बस्तुए चीजे हम अपनी जंदगी में अट्रैक्ट करते हैं यह हमने लॉफ वाइब्रेशन में देखा था जिन्होंने नहीं सुना है उनके लिए वीडियो लिंक नीचे दी है अब हम यह जानने के कोशिश करेंगे कि अगर हमारी वाइब्रेशन लेवल आज जो है जिसकी वजह से हमारे जंदगी में जो प्रेजंट सिचुएशन पीप यानि की घटनाय व्यक्ति जो कुछ भी है वो हमें नहीं चाहिए लेकिन उससे बढ़िया उससे अधिक ज्यादा अच्छा कुछ चाहिए तो हमें अपनी वाइब्रेशन लेवल बढ़ानी होगी अब इस वीडियो में देखते हैं हम कि हमारे वाइब्रेशन लेवल को बढ की एक किताब जो डेविड होकेंस की है उसमें सेलिया गया है मुझे उसके मताबिक आपके वाइब्रेशन लेवल कैसे कैसे बढ़ती जाती है नहीं दिखाया गया कौन से ऐसे भावनाय हैं, कौन से ऐसे feelings हैं, कौन से emotion से जो आपके vibration level को low करती है और कौन से ऐसे feelings हैं, जो high करते हैं, यह भी इसमें दिखाया गया है जैसे कि आप देखेंगे कि anger, shame, guilt, यह जो चीज़े हैं, यानि कि गुस्सा, शरम, अपराद बोध की भावना यह सब चीज़े हमारे vibration level को low बनाती हैं और जब vibration level low हो जाती हैं, उसी तरह की घटनाएं लक्ती हमारे इर्दिय अट्रक्ट करने लगते हैं अगर हमें इसे अच्छा बनाना है, बढ़ाना है, तो हमें इन सब से उपर उठना होगा, हमारी vibration level को उपर बढ़ाना होगा और इसके लिए हमारे विचारों के बारे में हमारी awareness यानि कि हमारे विचारों में क्या चल रहा है, positive है या negative है, हम किसी के उपर गुस्सा कर रहे हैं विचारों में हो सकता है, कई बैर लोग बोलते हैं कि वो बाहर कभी गुस्सा नहीं करता है, वो बहुत शांत है, लेकिन अगर अंदर हम गचारों में गुस्सा कर रहे हैं, हम अपराधी खुद को मान रहे हैं, या किसी का मतसर यानि jealousy है, तो हमारी vibration level definitely down होगी, यानि low होगी, कम होगी तो हमें बाहर कोई प्रयास करने की बजाए, अगर हमें अच्छा जीवन जीना है, अच्छे लोग, अच्छी चीज़े, अच्छी घटनाय हमारे जिन्दगी में लानी हैं, तो बाहर ज्यादा प्रयास करने के बगएर, अगर हम अपनी vibration level को खुद की बढ़ाना शुरू कर लेते हैं, तो अपने आप यह सारी चीज़े अपने जीवन में अट्रैक्ट होने लगती हैं, और यह प्रूब्ड सायंस है, यह कोई कही सुनी बात नहीं है, मैंने खुद भी इसे अनुबर किया है, जब मेरे अंदर बहुत सारा गुस्सा था, बहुत सारा शेम था, बहु मैंने प्रयास किया, मैंने कुछ एक्सपरीमेंस किया, उसके बार जो हुआ है, वो मुझे बहुत महसूस हुआ फरक और इसलिए मैं यह बात आपकी साथ शेयर करना जाते हैं, अब आप सूचेंगे कि ठीक है, जलो हमें समझ में तो आ गया कि वापरिशन लेवल किस तरह से वाइबरी बढ़ती है, तो इसे बढ़ाने के लिए क्या करना जाएए, पहले बात तो साफ है कि यह जो चीजें है जिन की जिनकी वजह से हमारी वाइबरेशन लेवल लो होती है, उन से बाहर निकलने के लिए लगअध टेखनीक्स को अपलाय करना होगा, उसका इस्तिमाल करना होगा जिसी कि घुस्से करें या अपराध करें तो हमें पहले तो सबसे पहले सबसे बहुत जरुरी बात की है किakahी इस फरגीवनेस अद यह Яनि अगर करक्षमा करना जितना हम दूसरों को भी हमें हमें खर्ट कर चुके हैं या कर रहे हैं, जितना हम माफ करना शुरू कर देते हैं, हमारी वैब्रेशन लेबल अटोमाटिक बढ़ने लगते हैं, और भी कई सारी चीजे हैं, जो हम अगले वीडियो में देखेंगे, लेकिन सबसे पहले तो फरगीवनेस और हमारे विचारों की तरफ देखना, उनके ब अगर ऐसे विचार हैं, तो तुरंत खुद को उनसे दूर हटाना, उन विचारों को अपने से दूर हटाना, फिर उसके लिए क्या करना है, ये सारी टेक्निक सम धीरे धीरे आगे की वीडियो में देखेंगे, लेकिन अब आपको समझ में आ गया होगा, कि वाइब्रेशन लेवल को किस तरह से बढ़ाना है, कौन-कौन से ऐसी बाते हैं, जो उसे लो करती है या बढ़ाती है, उसे कम करती है या बढ़ाती है, तो एक बार हमें वाइब्रेशन लेवल की बात समझ में आ जाए, तो हमारे लिए उसे बढ़ाना कोई बड़ी बात नहीं है, और अग आज से ही ये सारे जो इसमें लेबल्स दिखाये गये हैं उसके बारे में अच्छी तरह से जान लीजिए उसे देख लीजिए और फिर समझीए जानिए कि आपकी वाइबरेशन लेबल क्या है और अगर लो है तो वो किन वज़े से है और एक बार वज़े पता चल गए तो उससे बाहर आने में ज़्यादा वक्त नहीं लिए और आपके लिए अपराद बहुत से मुक्ति, फर्गिवनेज और लॉव वाइबरेशन के कर लॉव नशूर कर देते